नोत्तम श्लोक वार्तानाम जुषताम तत्कथामृतम स्यात् संभ्रमोन्त कालेपि स्मरताम तत्पदाम्बुजम। परमेश्वर भगवान, जिनको उत्तम श्लोक कहा गया, श्रीमद् भागवत पहला स्कंध में भगवान को और अलग अलग जगह में भी भगवान को उत्तम श्लोक कहा गया है। उत्तम श्लोक का मतलब जिनको उत्तम हाँ, चुने हुए बहुत ही उत्तम शब्दों के द्वारा वैदिक शब्दों के द्वारा संस्कृत शब्दों के द्वारा या फिर कोई कैसे भी भगवान को उनका महात्म्य उनका जो महिमा वर्णन किया जाता है उत्तम श्लोक। तो उत्तम श्लोक भगवान के महिमा आए सुन के श्रवण करके जो व्यक्ति जो भक्त उनके जीवन उनका दिन बिताते हैं वो भक्त उनका जीवन का अंत में मृत्यु के समय या शरीर छोड़ने के समय भगवान को स्मरण करने में उनका कोई कठिनाई नहीं होगा। जीवन का उद्देश्य उद्देश्य क्या है? अंत्य नारायण स्मृति। अंतिम समय में शरीर छोड़ने का समय नारायण भगवान को स्मरण करना यही जीवन का लक्ष्य है है ना? तो वो कैसे नहीं कैसे निश्चित होगा? लोगों का तो बुद्धि स्मृति भ्रम हो जाता है नाश हो जाता है कुछ पता नहीं चलता है क्या है कौन है मेरा सब सबको पहचान नहीं पाते लोग ऐसा देखा गया है ना। तो यह कहा गया है श्रीमद् भागवत का पहला स्कंद अठारह अध्याय श्लोक चार में चौथे श्लोक में कि जो व्यक्ति जो भक्त भगवान के महिमाएँ सुन के उनका जीवन बिताते हैं वो भगवान को जरूर अवश्य स्मरण कर पाएँगे जीवन का अंत समय में। तो अभी तो बहुत शास्त्र है भूरिनी भूरि कर्माणि श्रोतव्यानि विभागशः अथो साधत्र यत्सारम समुद्रित मनुष्य बहुत सारे शास्त्र है बहुत सारे विषय है कौन सा पढ़ेंगे कौन सा श्लोक बहुत सारे श्लोक है हजारों लाखों श्लोक है करोड़ों श्लोक है। तो अगर कोई भक्त अगर ऐसे किया जाए तो के गिने चुने जो श्लोक है तो वो लेके एक कंपाइलेशन एक एक किताब प्रस्तुत किया जाए जहां हमें आ, मिल जाए श्लोक जो हम खुद पढ़ पाए समझ पाए हमारे जीवन में उतार सके और हम प्रचार में भी हाँ व्यवहार इस्तेमाल कर पाए। तो कैसे होगा? बहुत अच्छा होगा है ना? तो एक भक्त श्रीमान Radhikaraman Prabhu जी ने यह कार कार्य कर दिखाए हमारे लिए। उत्तम श्लोक नाम का ये जो किताब है हाँ 101 वैदिक साहित्य से 108 विषय पर 5000 श्लोकों का संकलन। बहुत सारे आप प्रचार में जाएंगे किस आ, कोई विषय के ऊपर आपको प्रवचन देना है बोलना है या खुद का जीवन में समझना है वो तो निकाल लीजिए। 108 विषय के ऊपर अलग अलग श्लोक मिल जाएगा। जैसे कुछ दिनों पहले कुछ हफ्ता पहले मेरे पास ये किताब आके पहुंचा प्रभु जी ने भेजे मेरे पास। तो <clears throat> उसके उसके अगले दिन ही दो तीन दिन बाद ही आ, मुझको कुछ प्रवचन देना था तुलसी महारानी के ऊपर। तो मैं सोच रहा था कि तुलसी महारानी के ऊपर कोई रेफरेंस श्लोक कहाँ मिलेगा। तो मुझे ये किताब जब मिल गया तो मैं हाथ में लिया और देखा एक अध्याय है इसमें, एक विषय है, 108 में से एक विषय है तुलसी महारानी के ऊपर। तो ये देखिए, मैं यहाँ स्टिकी नोट भी लगाया हुआ हूँ। हाँ तो मैंने निकाला वो और देखा अलग अलग शास्त्रों से पद्म पुराण, गर्ग संहिता, स्कंद पुराण, तुलसी उपनिषद, हरिभक्ति विलास, भागवत महापुराण, ब्रह्मवैवर्त पुराण, अलग अलग जगह से तुलसी महारानी के ऊपर श्लोक दिया गया है। तो वैसे आसान हो गया। तो वैसे अलग अलग जगह से श्लोक से पांच हजार श्लोक का संकलन Radhikaraman Prabhu ने किए हैं। तो आप कृपया ये किताब संग्रह करने का प्रयास कीजिए, प्रभु जी के साथ संपर्क करें और ये किताब लीजिए और पढ़िए, खुद समझने का प्रयास कीजिए और प्रचार में भी आप श्रील प्रभुपाद का प्रचार में आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं। इस उत्तम श्लोक भाग एक, भाग दो और इनका जो टैगलाइन दिया गया है, समस्त वैदिक साहित्य से संकलित कृष्ण भक्ति प्रचार हेतु, for the sake of preaching Krishna consciousness, Krishna भक्ति प्रचार हेतु ये संकलन किया गया है। आइए ये पढ़िए, लीजिए। धन्यवाद। हरे कृष्णा।